Students and welcome to the Garrison Science and Commerce Academy. It's a class of ICS part 2 and it's time for class of statistics. My name is Hafiz Abdul Majid. अगर बेटा हम लोगों ने चैप्टर नंबर 14 जो है वो स्टार्ट किया हुआ था simple linear regression and correlation का। एक्सरसाइज नंबर हमारी 14.2 है और आज क्वेश्चन नंबर 4 का हम ए पार्ट सॉल्व करेंगे। स्टेटमेंट उसने दी है जी for a set of 50 pairs of observation the standard deviation of x and y are 4.5 and 3.5 respectively. If the sum of products of deviation of x and y values from their mean be 420, find the Karl Pearson coefficient of correlation. Okay, solution देखते हैं जिसका जो हमारे पास गिवन डाटा है number of pairs of observations को हम एन से डिनोट करते हैं जो कि हमारे पास 50 थी। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स हमारे पास 4.5 and standard deviation of y हमारे पास 3.5 गिवन है, जबकि sum of x minus x bar into y minus y bar जो है वो 420 गिवन है। ये इक्वेशन कैसे बनी अगर आप स्टेटमेंट में देखें तो उसने क्या बोला था कि the sum of the deviation of the observation, कि आपने सम लेना है किस दो डेविएशंस का एक्स एंड वाई का, उनको डेविएट किस में से करना है, फ्रॉम their mean, उनके मीन में से। तो हमारे पास जो इक्वेशन बनती है अकॉर्डिंग टू the statement वो हमारे पास बन जाएगी summation x minus x bar into y minus y bar which is equal to 420। Coefficient of correlation जो है वो हमने फाइंड करना है और अकॉर्डिंग टू the सम हमारे पास जो मोस्ट सूटेबल फार्मूला है वो कुछ इस तरह से है कि r is equal to sum of x minus x bar into y minus y bar divided by n into S x into S y. सबकी वैल्यूज हमारे पास मौजूद हैं, हमने फार्मूले के अंदर उसको पुट किया। 420 डिवाइडेड बाय एन हमारे पास 50 है, एस एक्स 4.5 है और एस वाई हमारे पास 3.5 है। नीचे वाले टर्म्स को मल्टीप्लाई किया तो आंसर हमारे पास आ गया जी 787.5 और फाइनल आंसर हमारे पास आर का आ गया 0.533। तो ये हमारे पास ए पार्ट जो है वो इसका सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 का बी पार्ट है जी कि for a given set of data we have S square x की वैल्यू गिवन है 9.102, एस स्क्वायर वाई गिवन है 2.204, एस एक्स वाई की वैल्यू गिवन है 1.694। Find the product moment correlation coefficient for the data. इसमें भी हमने आर ही फाइंड करना है।
अब क्योंकि हमारे पास एस स्क्वायर एक्स है अकॉर्डिंग टू दी फार्मूला, हम फार्मूला पहले देख लेते हैं जी, S X Y divided by S X into S Y. क्योंकि हमारे पास स्क्वायर टर्म थी, स्क्वायर को कैंसिल करने के लिए हम क्या करेंगे, एस स्क्वायर एक्स का अंडर रूट लेंगे तो उसकी वैल्यू 3.107 आ जाएगी। इसी तरह एस स्क्वायर वाई का अंडर रूट लेंगे एस वाई, तो वो हमारे पास 1.485 आ जाएगा। Now we are putting the uh, values in the formula. S X Y हमारे पास गिवन है 1.694, एस एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई 3.107 एंड एस वाई हमारे पास आ गया 1.485। नीचे वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आ गया 4.480 और final answer of correlation coefficient का हमारे पास आ गया 0.37 एंड 8। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 जो है यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 का ए पार्ट है जी हमारे पास। इसमें भी हमारे पास कुछ सेट ऑफ डाटा गिवन है। एस स्क्वायर एक्स गिवन है 16, एस एक्स वाई गिवन है 36, आर की वैल्यू गिवन है 0.48 और एस वाई जो है वो हमने फाइंड करना है। सेम वही फार्मूला लगाएंगे जो भी हमने क्वेश्चन नंबर 4 के बी पार्ट में लगाया कि R is equal to S X divided by S X into S Y. Same उसी तरह एस स्क्वायर एक्स गिवन था 16, हमें क्योंकि एस एक्स चाहिए उसका अंडर रूट लिया तो हमारे पास आ गया 4। वैल्यूज पुट की, आर की वैल्यू 0.48, S X Y 36, S X 4 आ गया, एस वाई क्योंकि हमने फाइंड करना है उसको हमने एज it is ही लिख दिया। नेक्स्ट स्टेप में हम एस वाई को इक्वालिटी के लेफ्ट साइड पर ले जाएंगे और 0.48 को हम राइट साइड पर ले आएंगे। नीचे वाली टर्म्स को मल्टीप्लाई किया और 36 से डिवाइड किया तो हमारे पास जो final answer of S Y आया वो है जी 18.75। सिंपल सा एक क्वेश्चन था जी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 का बी पार्ट है, कहता है for a given set of data we have R is equal to 0.5, sum of x minus x bar into y minus y bar equals to 120, sum of x minus x bar whole square is equal to 90, sy की वैल्यू गिवन है जी 8। Find the number of pairs of values. यानी इसमें अब हमने क्या फाइंड करना है जी, इसमें n की वैल्यू जो है वो हमने फाइंड करनी है। ये थोड़ा सा ट्रिकी सा क्वेश्चन है। अकॉर्डिंग टू द सम हमारे पास जो मोस्ट सूटेबल फार्मूला है वो ये है जी, r is equal to sum of x minus x bar into y minus y bar divided by x minus x bar whole square sum of y minus y bar whole square and whole under root. अब इसमें क्वेश्चन ये है कि जनाब हमने n फाइंड करना है और पूरे फार्मूला में हमारे पास n ही मौजूद नहीं है।
तो वो कहाँ से आएगा? एज we know that कि हम जानते हैं जी हमारे पास जो वेरिएंस है एस स्क्वायर वाई वो इक्वल होता है sum of y minus y bar whole square over n. N यहाँ पर डिवाइड हो रहा है तो दूसरी साइड पर जाके हमारे पास क्या हो जाएगा, वो एस स्क्वायर वाई के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब it's mean n S square y equal है sum of y minus y bar whole square के। तो अगर आप वाई आर का फार्मूला देखें तो उसमें हम sum of y minus y bar whole square की जगह पे एन एस स्क्वायर वाई भी पुट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में हम वही काम करेंगे जी कि sum of x y minus y bar whole square की जगह पे मैंने पुट कर दिया n into S square y, क्योंकि दोनों साइड इक्वल थी तो दैट्स वाई मैं उसकी जगह पे एन स्क्वायर एस वाई भी पुट कर सकता हूँ। नाउ हम उसकी वैल्यू अब पुट करते हैं जी। आर हमारे पास गिवन है zero point five, sum of x minus x bar into y minus y bar given है one twenty, sum of x minus x bar whole square given था जी हमारे पास नाइन्टी, एन हमने फाइंड करना है और एस वाई हमारे पास एट था, क्योंकि फार्मूले में स्क्वायर है तो हम उसका स्क्वायर ले लेंगे। एट का स्क्वायर लिया जी सिक्सटी फोर आ गया। अब नाइन्टी मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्सटी फोर से तो उसका आंसर आ गया five seven six zero n. Now under root वाली टर्म हम इक्वालिटी के लेफ्ट साइड पर ले जाएंगे और ज़ीरो पॉइंट फाइव को हम राइट साइड पर ले आएंगे। हमारे पास इस तरह से बन गया <clears throat> वन ट्वेंटी। अब बोथ साइड पे अगर हमने अंडर रूट जब कैंसिल करना तो हम क्या करेंगे, बोथ साइड्स पे उसका स्क्वायर ले लेंगे। तो so taking square on both sides, square under root से कैंसिल होके टर्म आ गई और वन ट्वेंटी को डिवाइड कर दें ज़ीरो पॉइंट फाइव पे और जो उसका आंसर है उसका आपने स्क्वायर ले लेना है तो वो हमारे पास आ रहा है five seven six double zero. क्योंकि एन हमारे पास चाहिए जी तो दूसरी टर्म को हम उठा कर नीचे लेंगे, क्योंकि फाइव सेवन सिक्स जीरो जो मल्टीप्लाई हो रहा था इधर आकर डिवाइड हुआ तो एन की जो फाइनल वैल्यू आ गई वो हमारे पास क्या है जी, n is equal to ten. उम्मीद है जी आज का लेक्चर आपको समझ आ गया होगा जी। नेक्स्ट न्यूमेरिकल इंशाल्लाह हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए बेटा अल्लाह हाफिज़।